So guys good morning, good morning from old Digha. और आज का जो है हम लोग का ओल्ड Digha ट्रिप का दूसरा दिन है। पहला दिन हमने एंजॉय कर लिया और आज जो है आज हम लोग घूमने वाले हैं Udaipur sea beach, Marine Drive और न्यू Digha का लोकेशन कुछ एक्सप्लोर करेंगे। देखेंगे कि वहाँ पे ऐसा एक्स्ट्रा क्या है। तो अभी बज रहा है घड़ी में कम से कम साढ़े नौ और हम लोग का प्लान था कि सुबह ही निकलने का पाँच से छः बजे, बट रात को इतना मतलब पहला दिन इतना ज़्यादा हम लोग टायर्ड हो गए थे कि सुबह भी बहुत देर तक सोए, सात आठ बजे तक हम लोग उठे हैं, तो बेसिकली इसलिए देरी हो गया। तो अभी हम लोग फटाफट से ब्रेकफास्ट करेंगे, ब्रेकफास्ट करके एक्सप्लोर करने निकलेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहो। अगर वीडियो पर नए हो तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो और चैनल को करो सब्सक्राइब और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करना मत भूलना। तो चलो शुरू करते हैं आज का second day journey.
Alright so guys, ये रही अपनी पैंथर और हमने साफ़ सफाई कर लिया इसका, थोड़ा सा ब्रेकफास्ट भी कर लिए, सामने का दुकान से डीम टोस्ट वगैरह सब खा लिए। और अभी हम लोग मैप में इसको फिट किए हैं मरीन ड्राइव का लोकेशन, ठीक है। तो मोहना, ये शायद मेरे को लगता है मोहना बीच के पास ही, मोहना बीच का ही ये पे बना हुआ है मरीन ड्राइव। तो यहाँ से छः मिनट दिखा रहा है, ढाई किलोमीटर का डिस्टेंस। बाइक घुमाएंगे। अच्छा अच्छा, अब इसको बंद करो, इसको करो बंद, ये बहुत बकता है। दो सौ साठ मीटर के बाद लेफ़्ट लेना है। सबसे ख़ास बात क्या है कि हम लोगों ने जो होटल पाया ना, वो आपका ओल्ड Digha sea beach के एकदम पीछे ही है। हम होटल वाला से पूछे कि बिना हेलमेट के अगर घूरेंगे तो आ, क्या हो सकता है, पुलिस पकड़ेगा क्या? और ये देखो क्या ही खूबसूरत लग रहा है यार। इसलिए ही मैंने दो दिन का ट्रिप रखा ताकि मैं अच्छे से इस जगह को एंजॉय कर पाऊँ। क्या होता है ना, हर कुछ ना कुछ एक दिन का ट्रिप में क्या होता है कि कुछ ना कुछ आप मिस कर जाओगे। तो पहला दिन हम लोग उतना जर्नी करके आए थे, इसलिए सिर्फ ओल्ड Digha ही हम लोग घूमे और आज जो है हम लोग दूसरा वाला एंजॉय करेंगे। और खाना पीना का बात करें ना भाई, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है और मतलब कोलकाता में जैसे आपको खाना पीना का है वैसे ही, क्योंकि ये टूरिस्ट प्लेस है तो आप यहाँ पे कुछ कंप्लेन भी नहीं कर सकते। थोड़ा कॉस्टली तो यार ये लोग सेल करेंगे ही। तो होटल वाला से मैंने पूछा था कि पुलिस वुलिस पकड़ेगा तो नहीं ना, तो उन्होंने बोला नहीं भैया आप हेलमेट ले लो, पुलिस यहाँ पर रहता है और पुलिस आपको पकड़ेगा ही पकड़ेगा। तो इस वजह से ही मैंने बोला कि कोई रिस्क लेने का दरकार नहीं है, चलो वैसे भी ब्लॉग तो बनाना ही है तो हेलमेट ले ही लेते हैं। तो मैंने पहन लिया हाफ पैंट और एक शर्ट जो Digha के लिए मैं स्पेशली परचेज़ किया था, वाइट एंड ब्लैक कलर का चेक शर्ट। बैग में सब कुछ ले लिया है और देखो यार क्या ही लग रहा है, मतलब राइट हैंड साइड में समुंदर है और ये एकदम प्लेन रास्ता, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत।
सो गाइज अभी हो गया एक छोटा सा मसला, और मसला ये है कि सामने होटल वाले से पूछे तो उन्होंने ये छोटा वाला जो मरीन ड्राइव है ये इस तरह का जो सी बीच दिखा रहा है और यहाँ रोड है वैसा टाइप का उन्होंने बोला कि दो किलोमीटर ढाई किलोमीटर पे है, तो हम लोग अपना होटल से चला है दो ढाई किलोमीटर अंदर। लेकिन एक्चुअली में ये सी बीच, ये वाला मरीन ड्राइव दूसरा है, और जो असली वाला जो मरीन ड्राइव है जो काफ़ी फेमस है वो मेरा होटल से पच्चीस किलोमीटर दूर है। तो इसलिए क्योंकि मरीन ड्राइव पच्चीस किलोमीटर दिखा रहा था होटल से, तो हम सोचे कि पहले उदयपुर सी बीच को घूर लेते हैं अच्छे से, उसके बाद फिर वहाँ भी निकल जाएंगे। सो गाइस हम लोग अपने होटल से उदयपुर सी बीच की तरफ निकले थोड़ा। उदयपुर सी बीच जो है हम लोग का होटल से पाँच किलोमीटर पे दिखा रहा था, तो उस तरफ ही निकले। तो जो लोग भी प्लान कर रहे हैं Digha आने के लिए उनको कोई दिक्कत नहीं वाला, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा बस, बहुत सारे ट्रांसपोर्ट से आप यहाँ आ सकते हो। और मतलब भीड़ देख रहे हो, ऐसा लग रहा है किसी मेले में आके मैं घूम रहा हूँ, ऐसा भीड़ एवरी डे का यही भीड़ है यहाँ पे। तो इसलिए मैं वीडियो के स्टार्टिंग में बोल रहा था, कोलकाता में जो लोग रहते हैं बंगाली पीपल या फिर नॉर्मली जो लोग भी हैं, उन लोगों के लिए Digha जो है ना वो हेवन से कम नहीं है। तो ओल्ड Digha सी बीच से थोड़ा सा उदयपुर की तरफ आते ही आपको ये वाला मंदिर ज़रूर मिलेगा। तो ये अभी कंस्ट्रक्शन में है, अंडर कंस्ट्रक्शन, और ये काफ़ी सॉलिड मंदिर मेरे को देखने में लग रहा है। मतलब पूरा एक राम मंदिर जैसे हम लोग अयोध्या में बना है वैसा टाइप का ही डिज़ाइन में बन रहा है। और मेरे पास अगर ड्रोन होता तो मैं अपर साइड से लेके ऊपर से लेके आपको दिखाता, बट एट the moment ये काफ़ी सुंदर एक मंदिर बनने वाला है। मतलब ये भी एक टूरिस्ट के लिए जगन्नाथ धाम, मतलब ऐसा कुछ लिखा हुआ, हाँ ये जगन्नाथ धाम कुछ मंदिर बन रहा है। तो गाइज़ ये देख रहे हो Digha का काफ़ी फेमस जहाज़ बाड़ी है, और ये बेसिकली एक Digha कॉफ़ी हाउस रेस्टोरेंट है इसके अंदर में। तो डिज़ाइन कुछ ऐसा बनाया हुआ है कि ऐसा लग रहा है एक जहाज़ है बहुत बड़ा। सो Digha शंकरपुर उन्नयन कितक क्या है কর্তৃপক্ষ না কি লেখা আছে বাংলায়,
Digha শঙ্করপুর উন্নয়ন কর্তৃপক্ষ।
কর্তৃপক্ষ, तो ये लिखा हुआ है।
কর্তৃপক্ষ।
ये Digha का जहाज़ बाड़ी है। बहुत सारे लोगों का जो लोग भी बंगाली यूट्यूबर है, जो लोग Travel vlog बनाते हैं, उन लोगों का वीडियो में ये दिखाता ही है, सोचा मैं भी दिखा दूँ। ऑलराइट सो गाइस हम लोग अभी आ चुके हैं उदयपुर बीच के पास, और देखो क्राउड थोड़ा एकदम मेला गया ऐसे लग रहा है। ओह my God, पैसा वसूल प्लेस गाइस। और देखो तो ऐसा टाइप का यहाँ पे आप आराम से टेबल पे बैठ के सी फूड्स का एंजॉय कर सकते हो, आराम से बियर वगैरह पी सकते हो, ओपन एंड ऑल सब कुछ है, कुछ भी हिडन नहीं है। और सबसे बड़ा बात है ये पानी देखो, ये बीच थोड़ा अच्छा लग रहा है, इसलिए ओल्ड सी बीच पे अभी कोई नहीं जाता है। और डैम ये पानी का फ्लोर आ रहा है, आदमी लोग तो पूरा आराम से उधर बैठा भी हुआ है, बहुत सारे लोग चेयर लेके बैठे हुए हैं, समझ सकते हो। मस्त लग रहा है, मस्त लग रहा है, काफ़ी खूबसूरत जगह है। इधर में देख लो,
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Alright, so guys, दो भैया से हम लोगों ने बात किया जो वेडिंग फोटोग्राफी वेडिंग वीडियोग्राफी करते हैं, तो वो लोग ही ड्रोन उड़ा रहा था। तो बेसिकली वो लोग शूट कर रहे थे पोस्ट वेडिंग। तो उनसे मैंने पूछा कौन सा ड्रोन बेस्ट रहेगा, तो उन्होंने जैसे आपने वीडियो में देखा कि उन्होंने बताया D J I mini three, जिसका वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड दाम है, तो वो सबसे बेस्ट रहेगा। बट मेरे पास तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड नहीं है, और बट इन फ्यूचर ज़रूर हम ड्रोन लेंगे। मेरा सबसे पहले आ, सब बाइक लेने से भी पहले मेरा मन था कि मैं ड्रोन लूँ, क्योंकि उस टाइम मैं Travel vlog के बारे में सोचता था। बट अभी जो इंस्टाग्राम में रील बनाना पड़ता है उसका वजह से हम उसको टाल चुके हैं। ड्रोन लेंगे, best value for money drone लेंगे जो मेरा पर्पस पूरा कर दे, और उसके बाद रिसर्च करके वो इन फ्यूचर का बात है, वो अगर जब लेंगे तो ज़रूर आपको बताएंगे। इतना ज़्यादा ओशियन का जो विंड है ना वो कैमरा में काफ़ी ज़्यादा रिकॉर्ड हो रहा होगा, क्योंकि मैंने विंड नॉइज़ के लिए जो आता है वो कवर मैंने लगाया नहीं है अपने कैमरा पे। तो यही है सारा वीडियो में, और यही है उदयपुर बीच। अब दो काम मेरा बच गया है, एक तो बाइक राइड करना जो दो सौ रुपया लेगा भाड़ा यहाँ से, दो सौ रुपया लेके आप जाके लाल काकड़ा देख सकते हो, बाइक राइड करके समुद्र मिलन जो हो रहा है वो देख सकते हो। और दूसरा चीज़ है यहाँ पे सी फूड को एंजॉय करना, तो सी फूड बहुत जल्दी एंजॉय करने वाला हूँ। गोप्रो मेरा फिर से प्रॉब्लम कर रहा है, इसलिए मैं अभी जो है अपना डी एस एल आर से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और most probably D S L R का भी बैटरी कुछ ज़्यादा है नहीं, तो फटाफट ये सारा काम करते हैं। और इसके बाद मरीन ड्राइव वाला वीडियो मेरे को बनाना है, तो मरीन ड्राइव में ज़रूर चलेंगे। और बेसिकली वो बाइक का जो बात था, तो देखो यहाँ पे बाइक यहाँ से नीचे से उतरने दे रहा है, और मोस्ट प्रॉब्ली पैसा लेगा कुछ, तो पैसा लेके यहाँ से मेरे को लगता है बाइक लेके आप जा सकते हो। কত টাকা করে নিচ্ছে?
একটা গাড়ি দাদা দুশো টাকা, একটা গাড়ি করে দুজন তিনজন করে যেতে পারেন।
আচ্ছা।
নিজের চালিয়ে।
আচ্ছা, মানে দুশো টাকা দিলে ঘুরতে পারবো। কতক্ষণ?
আধ ঘন্টা টাইম পাবে, তিন কিলোমিটার রাইড হবে।
आध घंटा, आधा घंटा के लिए दो सौ, बाप रे बाप, थोड़ा कॉस्टली नहीं है आधा घंटे के लिए? एक घंटा दे देता।
हमारा यूनियन का रेट है भैया। সোজা দেড় কিলোমিটার গেলে লাল আছে।
ना ना জলে নাই।
দাঁড়িয়ে এটা নয়, যখন দাঁড়াবেন স্ট্রেট পিছিয়ে এটা লাগবে।
अच्छा अच्छा अच्छा। ऑलराइट सो गाइस, हम लोग को स्कूटी मिल चुका है, पीछे नेहा बैठ चुकी है। और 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 वैसे तो मेरे को स्कूटी कभी कभी नहीं चला अपने लाइफ में, बट फर्स्ट टाइम स्कूटी चला रहे, देखते कैसा लगता है। बाइक जो है मेरा मेरा बाइक तो यहाँ आने नहीं दिया, क्योंकि सबका यहाँ पे अलग से भाड़ा देता है बाइक। तो चलो
We rise like tall buildings As the chemicals, they take us higher.
सो, देखते हैं यार कैसा एंजॉयमेंट रहता है। सामने में आपको लाल माटी, लाल ककड़ा और समुद्र मिलन। और सबसे बड़ा बात है ना, स्कूटी है, मेरे को डर लग रहा है चलाने में, ऐसा लग रहा है ऐसे चक्का वक्का से घूम रहा है। हाँ, हैंडल काँप रहा है, देख सकते हैं हैंडल हल्का हल्का काँप रहा है।
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
So guys, इसी के साथ हमारा Digha ट्रिप का दूसरा दिन हुआ ख़त्म और अभी बज रहे हैं रात का ग्यारह। और अभी हम लोग आपको बताएंगे कि हम लोगों ने दो दिन में क्या क्या एंजॉय किया, प्रॉपर जो कंक्लूजन है वो चीज़ हम लोग बताने वाले हैं। यहाँ का फूड का क्वालिटी कैसा है, फूड का प्राइजेस कैसा है, यहाँ पे आपको होटल्स कितने रुपए में और कितने रुपए तक आपको मिलेगा। दूसरा जो चीज़ है, हम लोग जहाँ पे अभी ठहरे थे वो है ओल्ड Digha sea beach और इसके ठीक दो या पाँच किलोमीटर के अंदर में आपको मिल जाता उदयपुर का सी बीच और इसके ठीक बीच में ढेऊ सागर भी आपको देखने को मिलता है और आपको जहाज बाड़ी देखने को मिलता है। तो ये सारा चीज़ था देखने के लिए। तो आज का जो दिन था वो दूसरा दिन जो था वो हम लोगों ने उदयपुर सी सी बीच को एंजॉय किया। मरीन ड्राइव स्टार्टिंग में हम लोगों ने प्लान किया था मरीन ड्राइव जाने का, तो मरीन ड्राइव किसी भी वे में पॉसिबल नहीं हुआ तो वो हम लोग गए नहीं, क्योंकि मरीन ड्राइव मेरे घर मतलब होटल से जो है वहाँ से पच्चीस किलोमीटर डिस्टेंस पे था, तो हम लोग और गए नहीं क्योंकि वो काफ़ी लॉन्ग डिस्टेंस हो जा रहा था। और दूसरा जो है वो उदयपुर सी बीच, तो वो चीज़ हम लोगों ने एंजॉय किया, आपने वीडियो में देखा ही। शाम को जब हम लोग निकले थे थोड़ा सा घूमने के लिए तो अचानक से ढेऊ सागर का पार्क मिला हम लोगों को, तो वहाँ का जो एम्बियंस था वो काफ़ी बेटर था। सो मेन मुद्दा ये है कि आप अगर ढेऊ सागर में आते हो, मतलब अगर ओल्ड Digha आते हो तो दो तीन जगह आराम से एक्सप्लोर कर सकते हो। ढेऊ सागर हो गया, ओल्ड Digha सी बीच हो गया और उदयपुर सी बीच, तो ये तीन चीज़ आराम से देख पाओगे अगर आप ओल्ड Digha सी बीच आते हो तो। मरीन ड्राइव थोड़ा दूर है, न्यू Digha भी थोड़ा दूर है, मतलब उदयपुर सी बीच से चार तीन चार किलोमीटर डिस्टेंस पे आपको मिलेगा। अब नेहा आपको बताएगी कि यहाँ का फूड का क्वालिटी कैसा था और फूड का प्राइस कैसा था कोलकाता के मुकाबले। तो नेहा बताओ,
फूड पहले दिन जहाँ खाए थे उससे बेटर आज का खाना था हम लोगों का। आज भी हम लोग चिकन थाली ऑर्डर किए थे, लेकिन वहाँ पर आपका खाने का क्वालिटी बहुत अच्छा मिलता था। तो इसीलिए फूड अगर आपको कहीं से लेना है तो बहुत चूजी होके लेना पड़ेगा या खाना पड़ेगा वहाँ से।
क्योंकि हम लोगों ने देखा यहाँ पे फूड का प्राइसेस थोड़ा कम नहीं है, मतलब नॉर्मली कोलकाता में जैसे रेस्टोरेंट्स में होता है फास्ट फूड मिल जाएगा, हर कुछ यहाँ पे मिल जा रहा है जैसे कोलकाता में आपको खाने को मिलता है मोमो वगैरह सब कुछ जो आप फास्ट फूड में खाते हो, बट क्वालिटी एवरेज था जैसे कोलकाता का जैसे नहीं था। और प्राइजेस लेकिन आपको थोड़ा हाई मिलेगा क्योंकि ये टूरिस्ट प्लेस है, तो यहाँ पे थोड़ा प्राइजेस वगैरह थोड़ा हाई रहेगा। और कोई भी आपको सजेशन हो या कमेंट करना हो तो आप वीडियो के एंड में कर सकते हो, वहाँ पे हो सके तो हम लोग कुछ जवाब दे सके।
और दूसरा जो है होटल का प्राइजेस, तो होटल का प्राइस यहाँ पे तीन सौ से रुपये से लेकर तीन हज़ार तक आपको यहाँ मिल जाएगा। आपको लग्जरी चाहिए वो भी मिल जाएगा, आपको एवरेज चाहिए कम दाम में चाहिए वो भी मिल जाएगा। तो मोटा मोटी आपको थोड़ा घूमना पड़ेगा, थोड़ा चूज़ करना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा इधर उधर, तो वो सारा चीज़ है यहाँ पे। और ट्रैवल को लेकर अगर बात करते हैं, आप बाइक से आ सकते हो, जैसे कि मैं मैं बाइक से घूमना बहुत पसंद करता हूँ। नेहा को नेहा तुमको कैसे पसंद है?
बहुत अच्छा लगता है।
तो बाइक से घूमना इसको भी काफ़ी पसंद है। और जो लोग बस से आना चाहते हो वो भी आ सकते हो, काफ़ी सारा वोल्वो ट्रैवल बस यहाँ पे अवेलेबल है। और यहाँ पे Digha आपको रेलवे स्टेशन भी मिलता है, तो वहाँ से भी हावड़ा से आ सकते हो, सियालदह से आ सकते हो, कहीं से भी आप आ सकते हो आराम से। सो गाइस वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। यही कुछ इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करना था। सो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करना मत भूलना। और सुबह हम लोग निकलने वाले हैं साढ़े पाँच बजे कोलकाता के लिए, तो यहीं पे करते हैं वीडियो को ख़त्म। गुड नाइट, शुभ रात्रि।